नमस्कार मित्रों, आप सभी का Om digital study के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन। आज के सेशन में हम CET और नॉन CET भर्तियों के बारे में है वो थोड़ी सी चर्चा करेंगे। बहुत से अभ्यर्थियों के आप लोगों के ये क्वेरीज आ रही हैं कि अभी तक जो हॉस्टल वार्डन है, इसके अलावा women supervisor है, एलडीसी है, स्टेनोग्राफर है, ऐसी भर्ती परीक्षाओं के आपके CET में कितने क्या जो मार्क्स होंगे और उनका अभी तक 15 गुना का जो रिजल्ट है वो आया नहीं है, 15 गुना की लिस्ट नहीं आई है, तो हम कितनी क्या कट ऑफ जाएगी इसके लिए तैयारी करें या फिर किसकी तैयारी करें, CET की करें। और कुछ ऐसे अभ्यर्थी है जैसे JEN के कैंडिडेट्स हैं जिनकी भर्ती का अभी कोई अता पता भी नहीं है, तो वो किसकी कैसे क्या रणनीति अपनाएं। पशु परिचर के जो अभ्यर्थी है जिसके एग्जाम्स इस साल के अंतिम महीने के जो आपका अंतिम दिन है उन अंतिम दिनों में है, दिसंबर एंड में है, तो वो अब क्या करे, केवल पशु परिचर की ही तैयारी करते रहे या फिर CET के लिए अभ्यास करे, CET की भी साथ में है वो रणनीति है वो अपनाए। तो इन तमाम मुद्दों पर हम आज के सेशन में है वो चर्चा करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले तो एक आपका जो मुद्दा है वो क्या है, CET. जो CET एक तो अपकमिंग CET है, जो आगे CET है वो होने वाली है, ठीक है। और एक जो CET है वो पिछली 2022 वाली जो CET थी उसमें जो अपीयर कैंडिडेट्स हैं उनकी स्थिति है। तो अब देखिए CET 2022 की अगर बात करें तो CET 2022 के अंतर्गत ऐसे अभ्यर्थी हैं जो आपके LDC के लिए उन्होंने आवेदन किया है। इसके अलावा हॉस्टल सुपरिटेंडेंट इसके लिए किया है और वुमन सुपरवाइजर है, ये इसकी मेजर आपकी वैकेंसीज अगर बात करें तो ये मुख्य रूप से है। इसके अलावा नॉन CET की अगर बात करें, नॉन CET, तो नॉन CET के अंतर्गत वर्तमान में देखा जाए तो सबसे बड़ी जो भर्ती है वो है पशु परिचर, दूसरी है आपकी स्टेनोग्राफर, ठीक है। तो स्टेनो और पशु परिचर है ये वैकेंसीज। इसके अलावा और भी बात करें तो इसमें एक आपकी नॉन CET के अंतर्गत JEN की भर्ती है, इसको भी हम यही है वो <clears throat> इंक्लूड करेंगे। और एक है आपकी जूनियर इंस्ट्रक्टर की, ठीक है, कनिष्ठ अनुदेशक की। तो ये कुछ वैकेंसीज हैं और ऐसी कुछ वैकेंसीज जो आपकी अदर जूल में है अभी तक, पटवार की भर्ती है, ठीक है।
इसी के साथ साथ में और अगर यहाँ पर भर्तियों की बात करें तो एक आपकी स्टेनोग्राफर की तो यहाँ पर हमने वो मेंशन कर दिया है, ठीक है। तो मेजर आपकी ये जो वैकेंसीज हैं, इन वैकेंसीज के लिए अब आप किस प्रकार से क्या रणनीति अपनाएं कि CET की तैयारी करें या फिर इन भर्ती परीक्षाओं की करें। तो पहली बात हम यहाँ करेंगे कि ऐसे अभ्यर्थी जिनका 2022 का CET है वो क्लियर है और CET में ठीक ठाक मार्क्स हैं, यानी कि अगर माना जाए तो जो आपका जूनियर अकाउंटेंट का जो पेपर हुआ, उस जूनियर अकाउंटेंट में जितने अभ्यर्थियों को है वो अपीयर किया, वो अगर आपकी कैटेगरी वाइज जो कट ऑफ है वो बन रही है, ठीक है, तो आप चाहे इन तीनों भर्ती परीक्षा की आप तैयारी है वो करें। लेकिन इसमें अगर बात करें तो हॉस्टल सुपरिटेंडेंट जो एग्ज़ाम है और वुमेन सुपरवाइज़र है, इसमें पद बहुत ही कम है और तीन गुना के जो पद है वो भी होंगे तो भी आपकी बहुत ही इसमें कम जो बच्चे हैं वो तीन गुना में भी यहाँ पर है वो अपीयर होंगे। तो अब हम क्या करें, हमारी जो मेनली आपके ये रहता है कि हम कुछ अभ्यर्थी पूछ रहे हैं सर हम तो tsp कैटेगरी के हैं, एक सौ पिचासी के आसपास हमारे नंबर हैं, ओबीसी कैटेगरी से हैं, इसमें होगा कि नहीं होगा। कुछ जनरल कैंडिडेट वाले बता रहे हैं हमारे CET में 200 है, होगा कि नहीं होगा। तो ये जो चीज़ है ये मैं आपको क्लियरली नहीं बता सकता कि होगा या नहीं होगा। मैं एक बार आ, कह सकता हूँ कि हाँ आपका हो जाएगा, तैयारी आप करते रहें, या बहुत कम नंबर है नहीं होगा। और बहुत से आपको यूट्यूब पर वीडियोज़ मिल जाएंगे कि CET की कट ऑफ ये रहेगी, ये रहेगी। तो अब आपको किस प्रकार से है अपनी रणनीति को आगे बढ़ाना है और अलग-अलग जो कट ऑफ है किसी से आप सुनेंगे तो उसके अकॉर्डिंग आप पास हो रहे हैं, कोई दूसरा वीडियो देखेगा वो आपको फेल कर देगा। तो इस चीज़ में आपको ना फंस करके अभी आपके अगर CET 2022 है और इस 2022 में केवल आप 40% ही अहरक अंक है वो ला रहे हैं, तो आपको क्या करना है कि जो LDC के लिए है वो ज़्यादातर जो women supervisor है, इस वुमेन सुपरवाइज़र के जो अभ्यर्थी है कुछ केवल जो पोस्ट है महिलाओं के लिए है, एक जो women supervisor का है इसमें पुरुष भी भर सकते हैं। बाकी जो LDC और हॉस्टल सुपर सुपरिटेंडेंट के जो अभ्यर्थी हैं वो अभी आप जब तक आपका जो रिजल्ट ना आए, आपके कितने भी मार्क्स क्यों ना हो, चाहे CET आपने दिया हुआ है पिछले वाला, ठीक है, और उसमें ठीक ठाक नंबर हैं आपके, तो आप अभी केवल इसी की तैयारी करें, बाकी आपको कुछ भी देखना नहीं है, ठीक है। और साथ ही साथ LDC के हैं तो आप क्या करें, टाइपिंग है वो साथ साथ अभ्यास घंटा घंटा है वो डेली का आधा घंटा या घंटा आप टाइपिंग भी ज़रूर अभ्यास करें, क्योंकि बाद में जो टाइपिंग है वो एकदम स्पीड ला पाना मुश्किल है और आपका हो सकता है कि समय भी बहुत कम मिले, लगभग मैक्सिमम अगर माना जाए तो रिजल्ट के दो दो ढाई महीना या तीन महीना मैक्सिमम आपको टाइपिंग के लिए मिलेगा। तो इसके लिए आप टाइपिंग भी साथ में करें।
दूसरी बात है, अब यहाँ पर दो सिचुएशन निकलती है इन एग्ज़ाम्स की, या तो आप क्या होंगे, पास होंगे और या आप फेल होंगे। पास और फेल की बात किस में आती है, तो पास और फेल की जो बात है वो आपकी इसमें आती है, यानी कि CET में पंद्रह गुना है, पंद्रह गुना में आप या तो पास होंगे या फेल होंगे। अब CET में आप अपीयर नहीं हुए पंद्रह गुना में, तो फिर आपकी LDC की जो तैयारी है, हॉस्टल सुपरिटेंडेंट की जो तैयारी है, वुमेन सुपरवाइज़र की जो तैयारी है, उस तैयारी का क्या होगा? क्या इस तैयारी पर पानी फिर गया? बिल्कुल नहीं फिरेगा पानी, क्योंकि आगे आपकी जो मेनली बात करें CET का जो एग्ज़ाम है 2024 वाला, वो भी आपका है वो होने वाला है। और इसकी अगर कैलेंडर की बात करें तो ये जो डेट है इन्होंने दे रखी है, वो थोड़ा कैलेंडर पर भी हम ध्यान दे देते हैं और उसके बाद में हम बताएंगे कि देखिए इसका जो आपका एग्ज़ाम है CET नॉन CET का अगर बात करें स्नातक समान पात्रता परीक्षा स्नातक स्तर CET ग्रेजुएशन लेवल का, तो ये जो एग्ज़ाम इन्होंने सितंबर के महीने में यहाँ पर है वो बताया है, ठीक है। इसके अलावा समान पात्रता परीक्षा आपका ग्रेजुएशन लेवल हो गई और सीनियर सेकेंडरी लेवल है ये अक्टूबर में। तो आपके सितंबर और अक्टूबर के महीने में संभावित जो तिथियां हैं वो बताई गई है किसकी, CET की। तो इसमें ये इसका जो रिजल्ट है, इसका जो पंद्रह गुना का जो परिणाम है ये आपका जून के माह में आ जाएगा। जून का आप लगभग पंद्रह जून तक है वो मान के चल सकते हैं कि पंद्रह जून तक इसका आपका रिजल्ट आ जाएगा। अगर आप इसमें अपीयर होते हैं तो तो अच्छी बात है, और अगर अपीयर नहीं होते हैं तो फिर आपको क्या करना है, इस CET में लग जाना है। CET की तैयारी ग्रेजुएशन और जो सीनियर सेकेंडरी के लिए एलिजिबल है, केवल सीनियर सेकेंडरी के हैं सीनियर सेकेंडरी करें, और दोनों में एलिजिबल हैं तो ग्रेजुएशन के सिलेबस के अकॉर्डिंग करें ताकि सीनियर सेकेंडरी का भी उसमें हो आपका इंसर्ट हो जाएगा, इंक्लूड हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप इस प्रकार से रणनीति अपना करके चलेंगे। तो अब जैसे CET की आप यहाँ से तैयारी है वो करना शुरू करेंगे तो इसका जो LDC का सिलेबस है, जो आपका छात्रावास अधीक्षक का सिलेबस है या महिला पर्यवेक्षक का सिलेबस है, इनका जो सिलेबस है वो का वो सिलेबस CET में तो है ही, इससे कुछ और भी आपको CET में टॉपिक्स है वो देखने को मिलेंगे। यानी कि इतना जो आप पढ़ेंगे वो तो आपको CET में पढ़ना ही पड़ेगा, इसके अलावा भी CET में एक्स्ट्रा मैटर है। तो इसीलिए आपको अभी कट ऑफ पर बिल्कुल भी ना जा करके अगर आपका पहले का CET हो रखा है तो आप इनकी तैयारी करें, और इसमें नहीं होता है दुर्भाग्यवश तो आप इस CET की है वो तैयारी करें। अब दूसरी बात है कि अगर आपका इस CET में हो भी जाता है तो भी ये जो सितंबर वाली जो CET है इससे आपका एग्ज़ाम ये बाद में होता है। जैसे LDC की अगर बात करें तो LDC का जो एग्ज़ाम है इसका एलडीसी का एग्ज़ाम आपका कब क्या है वो देख लेते हैं, CET से पहले है या बाद में है। तो लिपिक ग्रेड सेकंड आप देखिए, ये आपका अगस्त में हो जाएगा। इसके बाद में आपका समान पात्रता परीक्षा CET ग्रेजुएशन होगा और उसके बाद में अगर बात करें तो आपका CET समान पात्रता स्नातक स्तर और इसी के साथ में आपका सीनियर सेकेंडरी, यानी कि ये अगस्त में है, अगस्त के बाद में इन दूसरे का है। तो जो आपके अपीयर है वो हो जाते हैं तो वो तो केवल उनका तैयारी करना है, एलडीसी की ही तैयारी करना है। अपीयर अगर नहीं हो पाते हैं तो है वो आप इस CET की करें, CET ग्रेजुएशन करें। जैसे आपका जो एलडीसी का एग्जाम कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद में आपको एक दो महीने जो CET के लिए मिलता है उसको आपको CET का जो शेष सिलेबस बस जाता है जो एलडीसी में नहीं है उसके लिए आपको धुआंधार यहाँ पर मेहनत है वो करनी होगी। अब बात करते हैं हम, जैसे एलडीसी का हो गया, इसके अलावा वुमेन सुपरवाइजर का है तो वुमेन सुपरवाइजर का आपका जून और जुलाई के अंतर्गत ही आपका कंप्लीट है वो हो जाएगा। ये तो नॉन CET है, ठीक है, महिला पर्यवेक्षक नॉन CET. और और अगर बात करें ये महिला पर्यवेक्षक CET ग्रेजुएशन लेवल का है, जुलाई में हो जाएगा। तो जो अपीयर हो रहे हैं वो तो सी इसकी तैयारी करनी है और बाद में जैसे ही ये एग्जाम देंगे उसके बाद में आपको लग जाना है एलडीसी के लिए है तो एलडीसी में लग जाना है और एलडीसी में नहीं है तो CET ग्रेजुएशन लेवल का सिलेबस आपको वो पकड़ना है, ठीक है। अब यहाँ पर और अगर बात करें तो दूसरी बात है अभी पशु परिचर। पशु परिचर आपकी बहुत ही लास्ट में एग्जाम है वो होने वाला है और इससे पहले सारे एग्जाम आपके एलडीसी की बात करूं, स्टेनोग्राफर की बात करें या और भी बहुत सारे वुमेन सुपरवाइजर है, CET के हैं, वो सारे के सारे हो जाएंगे। और लास्ट में जो शेष बचेगा वो आपका क्या बचेगा, पशु परिचर बचेगा। और पशु परिचर में कंपटीशन है वो सबसे ज़्यादा होगा, क्योंकि जो आपका एलडीसी के जो अभ्यर्थी है वो पशु परिचर में एग्जाम देंगे, वुमेन सुपरवाइजर के हैं वो पशु परिचर में देंगे, स्टेनोग्राफर के हैं वो पशु परिचर में देंगे, आरएस के अभ्यर्थी है वो पशु परिचर में देंगे, पीएसआई के हैं, सारे के सारे पशु परिचर में, क्योंकि लास्ट यही तो बची है तो पहले तैयारी है वो सभी बहुत अच्छी कर लेंगे और फिर है वो लास्ट में पशु परिचर उनके लिए रहेगा। तो जो अभी पशु परिचर को केवल टारगेट पशु परिचर को कर रहे हैं उनको मेरी यही सलाह है कि आप टारगेट पशु परिचर को ना करके CET को टारगेट करें, CET 2024 सितंबर और अक्टूबर वाली, क्योंकि अगर आप केवल पशु परिचर पर भी अड़े रहे तो क्या होगा कि CET में आप अच्छा परफॉर्मेंस है वो नहीं कर पाएंगे, और अगर CET में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया तो पशु परिचर का तो हम कह नहीं सकते, क्योंकि टॉप जो कैंडिडेट है वो हो सकता है पशु परिचर में है वो उसमें है वो अपीयर हो जाए, क्योंकि एलडीसी में भी जो टॉप कैंडिडेट होंगे, स्टेनो में भी होंगे, ठीक है। तो इसमें अभी आपको क्या करना है, इस जो CET 2024 है इसको भी साथ में लेकर के चलना है और CET को साथ में लेकर के चलेंगे तो इसमें पशु परिचर भी आपका हो जाएगा, क्योंकि CET में आपकी पशु परिचर में जो मैथ्स है तो CET में टॉपिक वाइज वो दे रखा है। अगर CET ट्वेल्थ लेवल की आप मैथ्स कर लेंगे तो पशु परिचर में एक भी सवाल गलत नहीं होगा। CET की साइंस कर लेंगे तो पशु परिचर में साइंस का एक भी सवाल गलत नहीं होगा। CET का जीके कर लेंगे तो पशु परिचर में राजस्थान सामान्य ज्ञान का कहीं भी कोई भी सवाल आप है वो गलत नहीं करेंगे। तो ये चीज़ है। इसके अलावा अब पशु परिचर का जितना अभ्यर्थी ए पार्ट पर ध्यान नहीं दे रहे हैं उतना ज़्यादा जो ध्यान है वो पशु वाले बी पे दे रहे हैं। तो ये आपको है वो CET में सेटबैक वो ला सकता है, CET में आप इससे पिछड़ सकते हैं। और अगर 2024 की CET में आप पिछड़ गए तो यकीन मानिए 2025 और 26 आपका है वो ऐसे ही चला जाएगा जिस प्रकार से CET 2022 में जो अभ्यर्थी पिछड़े हैं वो अभी जो रोना रो रहे हैं, फिर है वो पशु परिचर के अभ्यर्थियों को ऐसा ही रोना रोना पड़ेगा, क्योंकि अब की बार 2024 की जो CET होगी इस CET में आपकी वैलिडिटी है, इसकी वैधता है वो एक साल की बजाय दो साल या तीन साल भी की जा सकती है, ठीक है। तो वैधता अगर आप बढ़ाएगी तो बहुत अच्छे मार्क्स जो अभ्यर्थी लाएंगे वो आगामी दो तीन साल तक है वो हर एक एग्जाम में है वो टॉप लेवल पर रहेंगे, और टॉप लेवल पर रहेंगे तो आपको जो कम नंबर वाले हैं उनको टॉप पंद्रह गुना में कहीं भी आप भागीदारी भी आप पार्टिसिपेट भी एग्जाम में नहीं कर पाएंगे और पीछे के पीछे ही रहेंगे। इसीलिए मेरी आपको सलाह यही है, आप कहेंगे सर डिमोटिवेट कर रहे हैं ऐसा ऐसा, वो आप स्वयं को समझना है कि आपको क्या निर्णय लेना है। तो देखिए पशु परिचर अगर आप है वो तैयारी कर रहे हैं तो इसमें मैं एक आपको मध्य मार्ग अपनाता हूं, आप पशु परिचर भी साथ में लेकर के चलेंगे और CET भी साथ में लेकर के चलेंगे। तो पशु परिचर में आपकी क्या चीज़ है, ये दिसंबर में एग्जाम होना है तो सितंबर अक्टूबर में आपका CET का एग्जाम हो जाएगा, ग्रेजुएशन लेवल तक हो जाएगा। अक्टूबर के बाद में नवंबर का पूरा महीना है, यानी कि लगभग डेढ़ महीना आपको मिल जाएगा। और पशु परिचर का जो सिलेबस है वो इतना, जो आपका बी पार्ट है वो इतना वाइड भी नहीं है, काफ़ी कुछ जो चीज़ें हैं आप पशु धनवाड़ी जो लाइव स्टॉक सेंसस इत्यादि है वो काफ़ी कुछ चीज़ें हैं आप CET के सिलेबस में भी उसको कवर है वो कर लेंगे। और इसके अलावा कुछ जो CET जो पशु परिचर का एक्स्ट्रा जो चीज़ें हैं वो आप पशु परिचर का जो बी पार्ट है प्रतिदिन क्या करना है, डेली वन आवर एक जो आपका घंटा है इस पशु परिचर वाले चीज़ को देना है आपको। और बाकी आप जीके है, साइंस है, मैथ्स इत्यादि है वो CET के अकॉर्डिंग पढ़े, साथ में हिंदी और इंग्लिश भी पढ़े। हिंदी इंग्लिश नहीं पढ़े तो फिर आपको और है वो नुकसान है वो हो सकता है और आप CET में अच्छे स्कोर है वो नहीं करेंगे। तो ये जो चीज़ें हैं वो आप अभी से साथ में लेकर के चलें। इस पशु परिचर की आप तैयारी ना करते हुए अपनी तैयारी की है वो दिशा देवें CET के एग्ज़ाम के और, ठीक है। और पशु परिचर में अगर आपका सिलेक्शन हो भी जाएगा तो क्या आप कर लेंगे, फिर भी आपको दूसरे एग्जाम्स की तो तैयारी आप करनी ही पड़ेगी, क्योंकि पशु परिचर तो हो सकता है हाँ, एक पहली आपकी सीटी अगर बिल्कुल आप बेरोजगार हैं तो पशु परिचर में एक बार आप है वो सेट हो गए तो फिर आप धीरे धीरे और प्रतियोगी परीक्षा में तैयारी करते दूसरी प्रतियोगी परीक्षा में है वो आप अपियर हो सकते हैं। लेकिन आपने CET नहीं की तो अभी जो कंपटीशन है और अभ्यर्थी जो कॉम्पीट कर रहे हैं वो दो साल तक आप है वो उनसे पीछे रहेंगे और फिर दो साल बाद में आपको मौका मिलेगा, जब अगली दो हज़ार पच्चीस छब्बीस में जो CET होगी तब जा कर के आपको मौका मिलेगा। तो इसीलिए पशु परिचर की विशेष रूप से आप किस पर ध्यान देवें, CET पर ध्यान देवें। दूसरी बात है कि स्टेनोग्राफर के जो अभ्यर्थी है, जो स्टेनो की जो तैयारी कर रहे हैं और जो कोचिंग इंस्टीट्यूट है मोस्टली वो ज़्यादा पशु परिचर पर ही फोकस कर रहे हैं, क्योंकि उनके कमाई का जरिया भी यही है, ठीक है। मैं भी उसी कम्युनिटी से संबंधित हूँ खैर, लेकिन ये एक नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि आप किस प्रकार से है वो अपने जो चीज़ों को है वो आप फॉलो करें, ताकि आपको है वो किसी प्रकार की कोई है वो नुकसान ना हो, क्योंकि बच्चे ज़्यादा हैं और ज़्यादा जो बच्चे हैं वो इसमें है वो लगे हुए हैं, टीचर भी यही जो कंटेंट है वो बी पार्ट सबसे ज़्यादा है वो पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो इसको आप ज़्यादा ध्यान ना दे करके ठीक ठाक जितना आपको एक एक घंटा है वो आप पढ़िए, ताकि चीज़ें हैं वो पूरी तरीके से आप दिमाग से डिल्यूट ना कर पाएँ और साथ साथ में चलती रहे। दूसरी जो बात है स्टेनोग्राफर के, स्टेनोग्राफर के बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जो केवल इस किताबी ज्ञान में लगे हुए हैं, स्टेनो की प्रैक्टिस कोई नहीं कर रहे हैं। सिलेक्शन हमारा होगा, अच्छे नंबर आएंगे, सिलेक्शन होने के बाद में भी जो आपकी वेट करेंगे कि हमारा कितने क्या मार्क्स आ रहे हैं, उसके बाद में हम वो तैयारी करेंगे। तो ऐसी तैयारी से स्टेनोग्राफर कभी भी नहीं बनने बनने वाले। स्टेनोग्राफर के लिए एक साल से डेढ़ साल तक की कड़ी मेहनत चाहिए होती है आपकी भाषा सीखने में। वो केवल स्टेनो नहीं है, केवल टाइपिंग नहीं है। कोई आपको बता रहे होंगे कि केवल टाइपिंग है, टाइपिंग कर लेंगे, टाइपिंग भी पाँच छः महीने लगते हैं अच्छी टाइपिंग हिंदी इंग्लिश में सीखने के लिए। और स्टेनो में तो आपको एक भाषा सीखनी है। अगर आपको कह दिया जाए कि आपको उर्दू बोलनी है, लिखनी है और जो आपकी श्रुतिलेख जिस प्रकार से लिखना होता है उस टाइप से आपको जो चीज़ें हैं वो लिखनी है, कोई भी न्यू लैंग्वेज जो आप पूरी तरीके से उससे अनभिज्ञ हैं, तो ऐसी चीज़ों को सीखने में लगभग साल भर का समय लगता है, ठीक है। केवल आपको सीखनी नहीं है, जो आपको बोलेंगे उस बोलो बोले हुए को एक श्रुतिलेख के रूप में उसको है वो लिखना है और लिखे हुए को फिर आपको वापस कंप्यूटर में टाइप करना है और उसकी भी एक्यूरेसी है वो 80 परसेंटेज तक रहनी चाहिए। अगर ये एक्यूरेसी ना रह पाई तो आप सीधे बाहर हो जाएंगे। तो इसीलिए स्टेनोग्राफर की जो तैयारी कर रहे हैं तो वो अपने आप में ये देख ले कि आपके आप कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। और बाकी अगर आप ये मन बना लिया है स्टेनोग्राफर बनना है तो इसके स्टेनो आप अगर बन गए और।
इसके बाद में अगर आरएस का जो एग्ज़ाम्स है वो भी आपसे पीछे है, क्योंकि स्टेनो में बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, बहुत ही आप अच्छे लेवल तक है वो पहुंच सकते हैं। अगर आपकी अच्छी अगर रैंकिंग इसमें स्टेनो में आती है तो बहुत ही शानदार ये जो आपकी है वो वैकेंसी है। लेकिन इसके लिए कड़ी मेहनत है। जब आप स्टेनो की तैयारी के लिए मन बना रहे हैं उसी दिन से आपको स्टेनो के लिए कम से कम डेली के तीन से चार घंटे स्टेनो की प्रैक्टिस के लिए आप देंगे, तभी स्टेनो बन पाएंगे। मेरे पास में बहुत से अभ्यर्थी जुड़े हुए हैं 2018 के स्टेनो से, ठीक है, 18 में उनका दुर्भाग्यवश नहीं हो पाया, लेकिन उन्होंने स्टेनो की मेहनत है वो जारी रखी। और स्टेनो अगर आप अच्छी तरीके से सीख लेंगे तो राजस्थान हाईकोर्ट में हर साल हिंदी और इंग्लिश दोनों की अलग अलग वैकेंसी आती है, उसमें कोई भी एग्जाम नहीं होता है, सीधा स्टेनो की आपकी दक्षता देखी जाती है। अगर आप दक्ष हैं तो उसमें आपकी मेरिट लिस्ट जारी होकर के आपको सीधा सेलेक्ट किया जाता है। और भी आपके संसद में, एसएससी में, सेंट्रल लेवल की भी बहुत सारी जो वैकेंसी है वो इसमें स्टेनो की आती रहती है। तो ये केवल स्टेनो वाले जो बारहवीं के बिल्कुल फ्रेश अभ्यर्थी हैं तो वो इसमें है वो भाग्य आजमा सकते हैं, और पहले वाले जो स्टेनोग्राफर के अभ्यर्थी हैं तो वो भी इसके लिए है वो तैयारी करें। और साथ ही साथ इस CET को भी स्टेनो के साथ में आप ज़रूर लेकर के चलिए। मोस्टली तो आपका ज़्यादातर वही चीज़ें हैं, लेकिन मैथ्स इत्यादि नहीं है तो उस पर भी आपको थोड़ा सा फोकस है वो करना चाहिए। अब दूसरी बात है, आ, कुछ हमारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जो JEn की है, ठीक है, और कुछ है आपके जूनियर इंस्ट्रक्टर की। अब जूनियर इंस्ट्रक्टर की तो वैकेंसी आप जून से है वो एग्ज़ाम इसके स्टार्ट हो रहे हैं, और ये एग्ज़ाम है वो आपके जहाँ तक लास्ट तक आपके चलेंगे, ठीक है। तो इसमें अलग अलग आपके काडर के वैकेंसीज हैं। तो स्टेनो जो जूनियर इंस्ट्रक्टर के हैं जिनके पास में वो साइट्स इत्यादि जो भी इसमें मांगी गई है वो आपके पास में है, तो आप निसंकोच किसी भी चीज़ों को है वो ध्यान में ना रखते हुए केवल इसी पर आप है वो फोकस करें, कनिष्ठ अनुदेशक की परीक्षा पर है वो फोकस करें। कुछ जूनियर इंजीनियर के अभ्यर्थी हैं वो भी कनिष्ठ अनुदेशक के लिए पात्र हैं, एलिजिबल हैं, तो वो आप इसके लिए तैयारी है वो करते रहें। और साथ ही साथ जब आपका CET का एग्ज़ाम है उसका नोटिफिकेशन आ जाता है, एग्ज़ाम डेट आ जाती है, और महीना भर पहले CET का जो एग्ज़ाम है वो रहता है, तो महीने डेढ़ महीने आप थोड़ी सी CET को है वो ज़रूर ध्यान दें। जिनका दिसंबर में जो एग्ज़ाम है वो भी थोड़ी CET पर फोकस करें। और JEn के अभ्यर्थी है वो क्या करें, पटवारी पर भी हम आएंगे। JEn के अभ्यर्थी की बात करें तो JEn के अभ्यर्थी फिलहाल एक तो आपका JEn वाला है वो तो आपके लिए एक जो जड़ी बूटी है वो तो आपको साथ में लेकर के चलना है। JEn का आपका बी जो पोर्शन है, आ, आ, बात करें तो आपके टेक्निकल जो पोर्शन है वो टेक्निकल पोर्शन आप साथ में ज़रूर लेकर चलें। डेली का आप दो तीन दो तीन घंटा टेक्निकल पोर्शन को ज़रूर दें। अगर उसको आपने नहीं दिया तो फिर जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा तो आप है वो बाकी जो अभ्यर्थी है, जो प्रतियोगी आपके साथी हैं, उससे काफ़ी पिछड़ जाएंगे, क्योंकि उसका सिलेबस है वो काफ़ी बड़ा है जहाँ तक मेरा मानना है, और उस सिलेबस का रिवीजन करने में भी काफ़ी समय लगता है, और अगर आपने उसको छोड़ दिया एक बार तो फिर दोबारा है वो पटरी पर लाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो बी पोर्शन को आप साथ में लेकर के चलें। और दूसरा एक जो विकल्प है आपका, सेकंड जो ऑप्शन क्या होना चाहिए कि जो JEN की जो भर्ती है वो आनी तो वाली है, निश्चित रूप से आपकी आएगी, लेकिन सेकंड ऑप्शन भी आपके पास में है वो होना चाहिए। तो सेकंड ऑप्शन के रूप में आप विकल्प क्या रखें कि विकल्प आपका CET होना चाहिए। CET में सर हम क्या करेंगे, हमारे तो जो टेक्निकल वाले हैं कुछ भी ज़्यादा है वो नहीं है, तो CET में देखिए आप टेक्निकल वाले हैं तो आप साइंस बहुत अच्छी तरीके से कर सकेंगे, मैथ्स अच्छी तरीके से कर सकेंगे, रीजनिंग में आपको कोई समस्या है वो होगी नहीं, इंग्लिश में भी आपको ज़्यादा समस्या है वो नहीं होनी है, थोड़ी बहुत हिंदी है, हिंदी बहुत ईजी है, ज़्यादा कुछ नहीं है, तो आप समझ जाएंगे इसको अच्छी तरीके से। जीके आपके ए पार्ट में है ही, पॉलिटी ए पार्ट में है आपकी, राजस्थान का पूरा लगभग इंडिया जीके वाला थोड़ा आपको वो देखना पड़ेगा, ठीक है। तो वो जो चीज़ें हैं वो आप इस CET वाले जो सितंबर अक्टूबर में जो CET ग्रेजुएशन दोनों एग्जाम होने वाले हैं उसको आप साथ में लेकर के चले दूसरे विकल्प में। अगर आप CET आपने अच्छी तरीके से वो किया है, इसमें अच्छे आप मार्क्स आप ले आए, तो आगे वाले JEN का तो आपको देना ही है, लेकिन आगे जो आपका एग्ज़ाम होगा यानी कि ये जो पटवारी की जो भर्ती है वो मैंने आपके लिए ही रख रखी है। तो आप क्या करें, CET का ज़रूर देवें, CET में अच्छे मार्क्स लाएं साथ साथ में JEN की तैयारी के साथ साथ में, और CET में आपके अच्छे मार्क्स आए तो पटवार आपके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। इसमें साइंस भी है, मैथ्स भी है, रीजनिंग भी है, इंग्लिश भी है, वो सारी चीज़ें हैं जो आपके लिए आप काफ़ी अच्छा इसमें है वो कर सकते हैं। और इसकी अगर आप तैयारी है वो साथ साथ में CET की करेंगे तो इस पटवारी के लिए आप है वो एलिजिबल हो जाएंगे, और फिर आप पटवारी में आपका एक विकल्प आपको मिल जाएगा। इसके अलावा ग्राम विकास अधिकारी की भी है वो साथ में आपकी आ सकती है और भी वैकेंसी, और नेक्स्ट और भी जो वैकेंसीज है जो CET के आधारित होगी तो उसमें आपको है वो अपॉर्चुनिटी मिलेगी। JEN के पद कम हो सकते हैं, ऐसा कुछ भी थोड़ा बहुत गड़बड़ हो करे तो आपके सेकंड जो ऑप्शन है वो आपको साथ में लेकर के चलना चाहिए, ठीक है। तो ये बात है। इसके अलावा ये जो पटवार की जो भर्ती है, इस पटवार की भर्ती को सभी अभ्यर्थी जितने भी जो एग्जाम्स की जो तैयारी कर रहे हैं वो सारे के सारे CET है उस पर फोकस करें। CET का जो आप सिलेबस कर लेंगे तो वो CET और पटवार सेम ही है। जो CET में आपने ज़्यादा पढ़ा है उसको पट, पटवार में वापस है वो कम करना पड़ेगा, कुछ टॉपिक्स है वो आपके हट जाएंगे पटवार में, ठीक है। तो कहने का मतलब है इस प्रकार से आप अगर तैयारी करेंगे, मैंने इंटीग्रेटेड आपकी तैयारी की अप्रोच बताई कि किस प्रकार से आप CET और जो आप तैयारी कर रहे हैं उन दोनों को साथ में लेकर के आप तैयारी कर सकते हैं। और JEN के अभ्यर्थी, CET के जो आपके पशु परिचर के अभ्यर्थी हैं वो ज़्यादातर इधर उधर की बातों में बहकावे में ना आकर के अगर इस अप्रोच को आप है वो फॉलो करेंगे तो निश्चित रूप से आप है वो बहुत अच्छी तरीके से 2024 के वर्ष में ही सफलता को प्राप्त है वो करेंगे। और इसी के साथ में आपकी तैयारी को बहुत अच्छी बनाने के लिए आ, हम CET ग्रेजुएशन लेवल और ट्वेल्थ लेवल के नए जो बैच है वो भी स्टार्ट कर रहे हैं। हमारी जो नई क्लासेज हैं वो अगले जो मंडे है, अगला जो सोमवार है, उस सोमवार से पंद्रह तारीख के आसपास में हमारी जो क्लासें हैं वो स्टार्ट हो जाएगी, जिसमें हम आपको क्या करवाएंगे, जो इंडिया जीके है, भारत का सामान्य ज्ञान है, ठीक है। इसके अलावा बात करें, मैं आपको थोड़ा सा सिलेबस है वो रूबरू करवा देता हूँ, बाकी एक हम अलग वीडियो रखेंगे उसमें है वो सिलेबस पर कम्प्लीटली डिस्कस करेंगे। और दूसरी बात है कि जो टीचर एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए हम अलग सेशन में है वो डिस्कस करेंगे। तो हम जो क्लास आपकी है वो प्रोवाइड करवाएंगे उसमें एक कंप्लीट राजस्थान का सामान्य ज्ञान, सामान्य जो राजस्थान की राज व्यवस्था है, राजस्थान की अर्थव्यवस्था है और आपका एवरीडे साइंस है वो दिव्या मैम करवाएगी आपको, ठीक है। वो जो सारी चीज़ें हैं वो आपको हम इस कोर्स के साथ में कंप्यूटर भी करवा देंगे, ठीक है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं जीके और साइंस का पूरा कंप्लीट जो है आपको कंटेंट है वो पंद्रह जो आपकी आने वाली अप्रैल है, इस पंद्रह तारीख को हम क्लासें आपके लिए स्टार्ट कर देंगे। रेगुलरली क्लासें आपकी रहेगी और इस क्लास में आप अगर एनरोल होंगे तो आप एलडीसी की तैयारी कर रहे हैं तो एलडीसी की भी तैयारी हो जाएगी और हॉस्टल सुपरिटेंडेंट की कर रहे हैं उसकी भी हो जाएगी, वुमेन सुपरवाइजर की कर रहे हैं उसकी भी हो जाएगी। तो वो सारी आपकी तैयारी इस CET के बैच के साथ में और भी एग्जाम्स की तैयारी आपके साथ में है वो हो जाएगी। तो इस बैच का आप हिस्सा है वो बन सकते हैं और बहुत ही बेहतरीन तरीके से जिस प्रकार से कर्मचारी चयन बोर्ड की प्रश्न पूछने की जो अप्रोच रहती है, नया जो तरीका है उनका, उसी के अकॉर्डिंग हम बहुत ही बेहतरीन तरीके से स्मार्टली और ऑथेंटिक सोर्सेज के साथ में हम अध्ययन करेंगे चीज़ों का। साथ ही साथ आपको प्रत्येक जो क्लास है उसके बाद में उसका टॉपिक टेस्ट दिया जाएगा ताकि आप क्लास के साथ में इंस्टेंटली उसका है वो अभ्यास कर सके, ताकि आपको पता चल पाए कि आप कितने बाहर हैं, कितने अंदर हैं, आपकी तैयारी कैसी है और किस प्रकार से है, ठीक है। तो thank you so much all of you, बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद करता हूँ इस सेशन से आपको ज़रूर कुछ इस प्रकार से जो आपका एक भ्रम की स्थिति थी उससे आप ज़रूर है वो बाहर निकले होंगे। तो इसी प्रकार की अप्रोच है वो आप लगा करके अपनी तैयारी है वो शुरू करें। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। और कल से जो आपका इसका जो बैच है CET का, इसके लिए एनरोलमेंट शुरू हो जाएंगे। इसके अलावा LDC है और स्टेनोग्राफर है, पशु परिचर है, इनका हमारे पास में अलग से भी बैच स्टार्ट है, लाइब्रेरियन इत्यादि वेरियस एग्जाम्स है। तो आप सेपरेटली बैच का हिस्सा बनना चाहते हैं तो वो भी बन सकते हैं और CET लेना चाहते हैं तो CET में सारा कुछ आ जाएगा, ठीक है। Thank you so much all of you, बहुत बहुत धन्यवाद।